अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Nagma Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज है संडे और आज मैं बनाने वाली हूँ Bhuna Gosht और उसके साथ मैं बनाऊंगी स्पेशल पराठा या नान, जो भी कह लें। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है फ्रेंड्स, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए फिर फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पराठा बनाने के लिए मैदा गूंद करके रख देंगे। तो यहाँ पे मैं दो बाटी भर के मैदा ली हूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नमक और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ मैं डाल दूँगी दो से तीन चम्मच दही। बाकी और कोई चीज़ इसमें हमें नहीं डालना है। अब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे दही को भी मैदे के साथ में और उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से इसका एक हम डो बना करके ले लेंगे। तो डो हमें बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं गूंदना है और ना बहुत ज़्यादा सख्त रखना है। मीडियम जैसा हम डो गूंदते हैं ना रोटी बनाने के लिए, वैसे ही सेम गूंद करके लेना है, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसको हम अच्छे से गूंद लेंगे। और ये जो पानी मैं ली हूँ ना, ये नॉर्मल ठंडा पानी है, गर्म नहीं है पानी। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से हम इसको गूंद लेंगे। मैं आप लोग को गूंद के बताती हूँ कि किस तरीके कैसे हमें डो रखना है। और अच्छे से मसल मसल के गूनिएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आटा गूंद के हो गया मेरा और ये बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं है, बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं है। और इसको इकट्ठा करके हम ऊपर से लगा देंगे तेल और इसको ढक करके हम थोड़े देर के लिए रख देंगे जब तक हम बना लेंगे मटन। तो चलिए मैं इसको रख देती हूँ। और मटन बनाने के लिए यहाँ पे देखिए मैं कढ़ाई रख दी हूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन बड़े चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे खड़े गरम मसाले। तो इसमें मैं ली हूँ दो से तीन पीस तेज़पत्ता, दो छोटा टुकड़ा दालचीनी, चार से पाँच लौंग और एक बड़ी इलायची डाल देंगे। मसालों को हम तेल में अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे मैं पाँच मीडियम साइज़ का प्याज ली थी, जिसको मैं इस तरीके से कट कर ली हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं आधे से ज़्यादा प्याज डाल दी हूँ और आधा बचा के रख ली हूँ, उसको मैं बाद में डालूँगी। और प्याज को हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का गुलाबी होने तक पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज हल्का गुलाबी हो गया है। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी मटन, जिसको मैं धो करके पहले से ही रखी थी। और इसी के साथ मैं डाल दूँगी प्याज जो बचा करके मैं रखी थी, ये देखिए यहाँ पर मैं ले ली हूँ। तो ये सारा प्याज हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से अब हम चलाते हुए मटन को प्याज के साथ में भून लेंगे, इतना कि मतलब प्याज एकदम अच्छे से गल जाए और मटन भी हमारा अच्छे से भून जाए। अगर नहीं भी गला प्याज तो इसको बाद में हम कुकर में डाल के पकाने वाले हैं, उसके बाद ये अच्छे से गल जाएगा प्याज, एक भी प्याज नहीं दिखेगा इसमें। तो यहाँ पे देखिए माशाल्लाह मैं अच्छे से चलाते हुए मटन को प्याज के साथ में भून ली हूँ और आप देख सकते हैं मटन का जो कलर है वो चेंज हो गया है। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैं एक से डेढ़ चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ। अब थोड़ी देर हम और चलाते हुए अदरक लहसुन को भी भून लेंगे मटन के साथ में, ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो भी भून जाए।
तो यहाँ पे मैं एक से दो मिनट और चलाते हुए भूनी थी मटन के साथ में अदरक लहसुन को। और उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी हरी मिर्ची। तो अभी मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए अदरक लहसुन भून के हो गया है। तो अभी इसमें मैं डाल दूँगी हरी मिर्ची। ये देखिए यहाँ पे मैं ले ली हूँ। तो ये मैं आठ से दस हरी मिर्ची ली थी, जिसको मैं दो टुकड़े में कट करके ले ली हूँ। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे पाउडर मसाले। तो अभी मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं ले ली हूँ। तो इसमें मैं ली हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर और आधा छोटा चम्मच मैं ली हूँ जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में मैं ली हूँ नमक। तो नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। ये सारे पाउडर मसाले हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा पानी ताकि मसाला हमारा जले नहीं, मसाला अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ पे देखिए मैं ले ली हूँ। तो पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालेंगे और मसाले को भून लेंगे अच्छे से ताकि जो मसालों का कच्चापन है अच्छे से भुन जाए। पानी इसमें मैं थोड़ा सा और डालूँगी क्योंकि पानी मुझे कम लग रहा है, तो थोड़ा सा पानी मैं और डालूँगी। उसके बाद इसको मैं ढक करके भूनूंगी मसाले को और बीच बीच में इसको मैं चेक भी करते रहूँगी, चलाते रहूँगी ऊपर नीचे, वरना मसाला जल जाएगा हमारा। तो चलिए इसको मैं ढक देती हूँ। और यहाँ पे देखिए चार से पाँच मिनट में और मसाले को चलाते हुए भुनी हूँ ढक करके। और आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी हद तक भून गया है, लेकिन अब इसमें मैं डालूँगी दही और दही के साथ में वापस से हम मसाले को भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं ले ली हूँ। तो ये मैं चार चम्मच ली थी दही, जो चम्मच से मैं डाल रही हूँ वही चम्मच से, और अच्छे से मैं दही को फेंट ली हूँ। तो सारा दही हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और दही के साथ में हम वापस से मसाले को भूनेंगे ताकि दही का जो पानी है वो भी सूख जाए और मसाला हमारा और अच्छे से भून जाए। तो यहाँ पे देखिए मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ दही को। अब मैं इसको ढक दूँगी। ढक करके चार से पाँच मिनट धीमी आंच पे इसको मैं पकाऊंगी और बीच बीच में इसको चेक भी करते रहना है, छोड़ नहीं देना है, ठीक है, नहीं तो मसाला जल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए माशाल्लाह मसाला भी अच्छे से भुन गया है और दही का जो पानी था अच्छे से सूख भी गया है। तो अब इसको मैं डाल दूँगी प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पे देखिए मैं प्रेशर कुकर में सारा मटन डाल दी हूँ और कढ़ाई में जो थोड़ा बहुत मसाले लगा था तो उसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल के खंगाल के वो भी डाल दी। अब थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ और ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है क्योंकि इसको हमें सूखा बनाना है, ज़्यादा इसमें ग्रेवी नहीं रखना है क्योंकि हम मटन भुना बना रहे हैं ना कि ग्रेवी वाला। तो पानी हम थोड़ा सा ही डालेंगे, बाद में सुखाने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और अब मैं लगा दूंगी कुकर का ढक्कन और मटन के गलने तक पका लूँगी। तो मैं सिर्फ तीन सीटी आने तक ही मटन को पकाऊंगी, तीन सीटी में अच्छे से मटन मेरा गल जाता है, ठीक है। तो चलिए तीन सीटी हो गए, यहाँ पे अपने से प्रेशर निकल गया है और अब मैं आप लोग को खोल के बताती हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। और देखिए पानी बहुत ज़्यादा नहीं है इसमें, थोड़ा सा ही है। तो इसको अभी मैं वापस से गैस चालू कर दूँगी और मटन भी मैं आप लोग को दिखा देती हूँ मटन कितने अच्छे से गल गया है। तो यहाँ पे देखिए माशाल्लाह मटन एकदम अच्छे से गल गया है। अब वापस से मैं गैस को चालू करूँगी और थोड़ी देर और इसको मैं पकाऊंगी। और इसमें मैं हल्का सा पानी और डाल रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ी देर और इसको पकाऊंगी चार से पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पानी मैं डाल रही हूँ और अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। और ऊपर से मैं डाल दूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, यहाँ पर देखिए मैं ले ली हूँ।
अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और ढक करके दो से तीन मिनट के लिए और छोड़ देंगे धीमी आंच पे। फिर उसके बाद ये हमारा मटन बिल्कुल रेडी है। तो चलिए जब तक ये पक रहा मैं तब तक आप लोग को पराठे भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए आटा एकदम अच्छे से सेट हो गया है। अच्छे से एक बार इसको हम मसल लेंगे और इसके पेड़े बना लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा बड़ा पेड़ा नहीं बनाना है, जितना हम रोटी बनाने के लिए पेड़ा बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे हम इसको। ये देखिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखिए इतना बड़ा हम इसको बना करके लेंगे। तो इसी तरह से हमें सारे पेड़े बना करके ले लेना है। ये देखिए, तो चलिए सारे पेड़े बना करके हो गए। यहाँ पे मैं एक पेड़ा ले ली हूँ और अच्छे से इसको मैं हाथ से बड़ा कर रही हूँ। उसके बाद इसको हम बेलेंगे। तो जितना पतला इसको बेलेंगे उतना अच्छा हमारा पराठा बनेगा। तो फटेगा तो भी चलेगा, मुड़ेगा तो भी चलेगा, लेकिन एकदम पतला इसको बेलिएगा। ये देखिए यहाँ पर मैं बेल ली हूँ और अब इसके ऊपर मैं लगा दूँगी तेल। आप चाहे तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं तेल ली हूँ। अच्छे से हम हाथ से हर तरफ फैला करके लगा देंगे और तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही लगाइएगा, ठीक है। अब इसके ऊपर से मैं छिड़क रही हूँ थोड़ा सा सूखा मैदा। और अभी यहाँ पे देखिए मैं चून करते हुए ना मैं इसको फोल्ड कर लूँगी पूरा। ये देखिए इस तरीके से, और इसी तरह से मैं चून करते हुए पूरा फोल्ड कर लूँगी। और आजकल ये शादियों में बहुत ज़्यादा बन रहे हैं पराठा। इसको चूर चूर नान भी बोलते हैं, लेकिन दो तरीके से बनता है फ्रेंड्स। एक तो जो बनता है उसके ऊपर रवा ऊपर से चिपका करके बनाते हैं, तो वो भी इंशाल्लाह मैं किसी दिन आप लोग को बना करके बताऊंगी, लेकिन आज यहाँ पे मैं सादा वाला ही बनाई हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं फ़ोल्ड कर ली हूँ अच्छे से और अब मैं इस तरीके से इसको देखिए राउंड करके इसको फ़ोल्ड कर रही हूँ और जो ये लास्ट वाला बचेगा उसको मैं नीचे की साइड इस तरीके से मोड़ दूँगी। तो ये हमारा एक पेड़ा रेडी हो गया। इसी तरह से मैं यहाँ पे देखिए सारे पेड़े बना ली हूँ। अब एक पेड़ा ले लेंगे। अब इसको आप बेलन से बेलना चाहते हैं तो बेलन से भी बेल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं हाथ से ही फैला लूँगी। ये बहुत आसानी से हाथ से फैल जाता है, बन जाता है, इसको बेलन की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन फिर भी आप इसको बेलन से बेलना चाहते हैं तो बेल सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं हाथ से ही फैला ले रही हूँ। ये देखिए माशाल्लाह। तो चलिए अभी मैं आप लोग को सेक के भी बताती हूँ कि किस तरीके से इसको हमें सेकना है। तो चलिए दिखाती हूँ मैं आप लोग को। तो यहाँ पे देखिए मैं तवा रख दी हूँ, तवा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसके ऊपर हम डाल देंगे पराठा और अच्छे से इसको हमें धीमी आंच पे अलट पलट के सेकना है। ये देखिए ज़्यादा तेज़ आंच पे हम इसको नहीं सेकेंगे, अच्छे से हम इसको सेक लेंगे, कहीं से भी ये कच्चा ना रहे। अब इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ तेल, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं, वापस से मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। अच्छे से हम हर तरफ तेल लगा देंगे और अलट पलट के हमें धीमी आंच पे ही इसको सेक लेना है, हर तरफ से, ये कहीं से भी कच्चा नहीं रहना चाहिए, ठीक है। और अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसको हम सेकेंगे। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। इसी तरह से हमें सारे पराठे को सेक लेना है। ये देखिए, तो अभी मैं आप लोग को बताती हूँ अभी इसको क्या करना है हमें। ये देखिए पराठा अच्छे से सीख गया है, तो अभी मैं इसको ले लेती हूँ, अभी दिखाती हूँ मैं आप लोग को। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पराठा मैं ले ली हूँ। अब ये देखिए मैं किस तरीके से अपने हाथ से ये पराठे को ये करी, थोड़ा संभाल के कीजिएगा क्योंकि गर्म पराठा है, चटका लगेगा, लेकिन इस तरीके से हमें गर्म ही करना है। ये देखिए, मैं कैसे दोनों हाथ के बीच इसको अंदर की तरफ मारते हुए मैं इसको ये कर रही हूँ। ये देखिए आप लोग यहाँ पे देखिए ये हो गया, बहुत ज़्यादा हमें ये नहीं करना, बस इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे पहले भी मैं एक करके रख दी थी और इसी तरीके से हमें सारे पराठे को बना करके लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, सारा पराठा बना करके हो गया। यहाँ पे मैं आप लोग को मटन भी देखिए निकाल करके बता रही हूँ। माशाल्लाह देखिए इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं है, इसी तरीके से ये मटन बनता है और माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त बना था फ्रेंड्स। और इसके साथ ये पराठा बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा था फ्रेंड्स। तो आप लोग ज़रूर एक बार इस तरीके से ट्राई कीजिएगा और कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।